हेलो एवरीवन, यूपी में ना बाटी चोखा बहुत ही लजीज और सुपर डुपर हिट डिश होती है। तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ बाटी चोखा की रेसिपी। सबसे पहले हम लोग सत्तू तैयार करेंगे। सत्तू के लिए आपको थोड़ा सा प्याज, अदरक, लहसुन और भरी मिर्ची का अचार, थोड़ा सा अजवाइन, काला नमक नमक सब डाल के उसमें सत्तू मिलाएँगे और फिर उसमें थोड़ा सा तेल मिलाएँगे, सरसों का कच्चा तेल, ओके? और हरी धनिया डाल के मिला के अच्छे से उसमें आधा नींबू भी ज़रूर डालिएगा, उससे ना बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा टेस्ट आता है। ओके, देख रहे हैं कितने अच्छे से उसको फेंटते हैं, जितने अच्छे से आप उसको दोनों हाथ से मसलेंगे ना, बहुत अच्छा बनता है। अब हम लोग चोखे की तैयारी करेंगे। तो ये रहा बैगन को आप बीच से कट करके उसमें ना लहसुन और मिर्ची को भी भूनना है। तो बीच में ऐसे ही लहसुन और मिर्ची को लगा दीजिएगा और सरसों का तेल अच्छे से इन पर लगा के बस क्या करना है, अगर आप गाँव में नहीं हैं, ऑब्वियसली शहर में कहाँ एक कंडी मिलता है, तो गैस पे ऐसे ही भून लीजिए। भूनने के बाद बहुत अच्छे से उसके छिलके को निकाल लीजिएगा। थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, लेकिन खाने के लिए कुछ भी, है ना। तो आइए, इसको मैंने कर लिया है छिलके को निकाल के सही। और अब देखिए सबको मैंने अच्छे से कर लिया। हाँ, चोखे में भी नींबू डालना है, ओके। तो मैंने आलू को उबाल लिया था, उसको मतलब भून नहीं पाई ना, क्योंकि अच्छे से गैस पे भून नहीं पाता। तो मैंने सब कुछ जितना भी प्याज, लहसुन, मिर्चा सब जो चोखे में डाला जाता है सब कुछ, हाँ चोखे में भी ना सरसों का कच्चा तेल ज़रूर डाला जाता है, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ओके, तो इसको भी अच्छे से मिला लेंगे और हो गया मेरा चोखा तैयार। जिसको प्याज पसंद है वो प्याज भी डाल सकता है। ओके, तो हम लोगों ने सत्तू तैयार कर लिया, ओके, और अब तैयार कर लिया चोखा। देखो, बहुत लोगों को बाटी चोखा जो बाटी होता है वो तला हुआ पसंद है, तो आप मैदा को गूंदिए, थोड़ा सा अजवाइन नमक डाल के आटे में और रिफाइंड ऑयल डाल के अच्छे से मोयन लगा के गूंद लीजिए और उसे भर के छान लीजिए। ये तो हो गया छानने वाला। और अब मैं आपको बताती हूँ जो मेरे यहाँ पसंद है सबको एकदम मस्त वाला, जो कि हमने आटा गूंद लिया है और उसमें भर के उसको तवे पे बनाएँगे। बहुत ही मतलब थोड़ा मोटा सा और छोटा सा, जैसे हम तलने के लिए जो छोटा साइज़ लिए थे ना, बस उसी को हाथ से चिपटा करके तवे पे सेक लेंगे और एकदम कम आँच पे, ताकि कच्चा रहने का कोई भी चांस ना रहे। जैसे मैं सेक रही हूँ ना, ये बहुत ज़रूरी स्टेप है। देखिए कितना अच्छे से मैंने सेका है और इसमें जब आप घी लगा के खाएँगे ना, आहा हा हा, मन ही खुश हो जाएगा। तो आप भी ट्राई करना। और ये इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ मैं। ये रहा मेरा स्पेशल बाटी चोखा। तो आप भी बनाएँ और बताएँ कि कैसा बना। और हाँ, ये ज़रूर बताइएगा कि किन किन लोगों को बाटी चोखा बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे घर में तो बहुत पसंद है। और ये रहा मेरा आज का डिनर। Okay bye. यार इतना मेहनत कर रही हूँ तो थोड़ा सा सपोर्ट तो बनता है ना, तो आप भी मेरी वीडियोस को एंजॉय करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Okay, take care, thank you, bye.